को बोलूं कि 368 आर्टिकल और 367 जो है जो इंटर्पेटिशन अफ दे कंसिटूशन इंटर्पेटिशन अफ दे कंसिटूशन सुप्रीम कोट में भी आज वो खुद डिसाइड नहीं कर सकते जब तक इंग्लेंड में उस चीज़ का वही इंटर्पेटिशन ना हूँ आप उसको उसको पढ़के देखें उसमें आज भी रिफरेंस है एक तो यह है दूसरा यह जो इन्होंने जैसे 370 के साथ किया हमारा जो वो जो आर्टिकल को अगर आपने हटाना है तो तो इस रिपील बोला जाता है रिपील वर्ड इन्होंने यूज नहीं किया for 370 तो 370 वह किया और रिपील की बात भी नहीं की जितने भी जितने भी दिगज है प्लिटिकल इसमें सारे किसी ने यह अब्जेक्शन नहीं उठा या तो इग्णरेंट है या डिलिबरेट है इन वोटेवर वे बर जब मैंने देखा कि Constitution में एक भी चीज जैसे Constitution में है कि जो Supreme Court का जू जीलिंग होगी, जो भी हेरिंग होगी, that has to be in English. ठीक है? हिंदी में होगी ही नहीं. तो जब हिंदी में होगी ही नहीं, आप राष्ट्रभात सा चिलाते रहते हैं, तो जस्टिस कैसे होगा? यह मुद्दे हैं जो किसी ने उठाया लिए. और इन मुद्दों के उठाये बि होते हैं, तो आप कैसे कह रहे हैं? आपको जो भासा अची लगते हैं, वो बोल सकते हैं? ने, सुप्रेम कोर्ट में अलाओ नहीं है, it is constitutionally not allowed and they have not, इसको change नहीं किया. क्योंकि वो अंग्रेजी में अंग्रेजी भासा करते आए, अंग्रेजी भासा में ज्यादा comfortable feel करते हैं नहीं, वो तो feel करते हैं, वो हम भी feel करते हैं, बट मैं कहरूं constitution की बात, constitution में लिखा हुआ है, तो इसको हटाओ ना, इसको हटाओ, अगर national language है, तो national language में करो, बिल्कु ठीक बात, इसको तबकाल करना चाहिए, बिल्कु ठीक बात, तो मुद्दा ये होना चाहिए, ना कि यू के यू के यूज इजर ओप तूँ नहीं, वो national language जैसे अब national language आज कल जो exam होते हैं, हिंदी, इंग्लिज दोनों में होते हैं ना, हां तो वैसा, supreme court में क्यों ने होता है, हां, supreme court में कर सकते हैं, बिल्कु ठीक, आपका मुद्दा इगनम सही है, मैं कह रहा हूँ कि जित तो यह दो आर्टिकल मैंने देखे जो interpretation और जो modification इसका है repeal का इसको हटाने का ना तो उसमें modify कर सकते हैं, add कर सकते हैं या repeal कर सकते हैं तो repeal बोला जाता है legal language में और कोई चीज नहीं बोली जाता है और इसलिए 370 वहीं का वहीं है क्योंकि हमारे देश की जनता जो है वो इतना इतना समझदा नहीं है कि इस बारिकियों को समझे तो चल रहा है अब उनको क्या करना है उनको इसी पे तो करना है उनको इसी पे करना है अचा दूसरी बात यह है कि जब यह bill होते है बिल जो होता है, पार्लिमेंट में पेश होता है, तो कोई न कोई MP उसको पेश करता है, तो वो कौन सा MP था जिसने फार्म विल को पेश किया, उसकी बात पूछो न, उसने कैसे किया, ठीक है, और दूसरे जो procedure है, constitutionally procedure जो है, वो बिल पास होगा, वो पब्लिक को बताय and then debate होगा, सब कुछ होगा, यह सब कुछ हटा के उन्होंने पास कर दिया, तो this is unconstitutional, जो unconstitutional है, उसको अगर हम constitutional मान के बात करें, उसको support करें या oppose करें, तो क्या होगा, वो तो unconstitutionality तो रहता ही है उसमें, हमारे देश की बीमारी यह है, unconstitutional चीज को लेके, हम उसको मान के दो पार्टियां बन जाती है, एक support करता है, एक oppose करता है, बट fundamentally वो गलत है, ठीक है ना, अब अब देखिए तो यह अगर गलत है, और ऐसे क्या हुआ जितने भी rules बने, जब राजीव गांदी ने बनाया था, वो जो उसका party change करने का 1984 में बनाया था तो तो that was wrong, because parliament party के बारे में कैसे कर सकते है, party is nowhere in the constitution, party का कोई रोल नहीं है constitution में, तो हम party को सिर्पे चड़ाया जा रहे है, तो यह जो party का, अब मेरी बात ये कहेंगे, तो कोई भी नहीं मानेगा, तो पादल है, हम सब ठीक है, party के बिगर का सो, अरे party का reference नहीं है, so how can you talk about party, तो क्या होना चाहिए था, होना ये चाहिए था, कि party तो काम करें, डिक्कत नहीं है कोई भी, उसको awareness और जो भी कुछ करें, but once he is elected as a member of parliament, he should cease to be a member of the party, now he will be working for his constituency, not for the party, इस simple से चीज जो मेरे को strike किया, ये मैंने किसी भी political science के teacher, professor या law के, किसी से किसी आप तो ये कह रहे हो, मैं तो उल्टा कह रहा हूँ, कि हमारे सब लोग purchaseable हैं, पहले तो criminals हैं, राइट, दूसरी बात है कि, उनकी सोच जो है, इस exploitative system से, फाइदा उठाने की है, इसे बदने की नहीं है, राइट, तो बैसी इस्तिती में, कैदी हम एक stable system नहीं लाएंगे, तो बाहरी की, बाहरी फोर्सें कुछ ना कुछ मुद्धा उठाके, आप, कैदी आप बहुत अच्छे हैं, उनकी बात नहीं सुनते हैं, तो आपको ही उठक के पटक देंगे, इसलिए हमको fundamental structure किया है, यह इनकी अपनी बत्वास है, ऐसा कोई fundamental structure नहीं है, fundamental है कि democracy होना चाहिए, राइट, वो, democracy जो है सब, यह वो किसी fundamental हो, basic structure हो सकता है, लेकिन जो है ना, parliamentary form क्यों, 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 जो है ना, basic structure होगा, so, basic structures can always be changed, क्योंकि हमारे यह ना, तो हर को ही जो है ना, unfisible community है, लोगा पैसे देके, ब्राइब देके और जो है ना, उनसे जो चाहेंगे, उसको गरुआ देंगे, इस पोठवा देंगे, सबसे पहले तो देश के लिए जरूरी है, कि उसकी stability बनी रहे, तरकार पात साल चले, तो सरकार एदी जब तक इन काले विजूकों के हाथ में, उनकी survival रहेगा, तो यह blackmail करेंगी, बिल्कुल, यह तो इनका, इनकी सबसे पहला काम होना चाहिए, कि इनकी blackmailing power खतम कर देना चाहिए, और प्रेशिडेंट जो है, पूरी इंडिया से चुना जाएगा, तो छोटे चरत्र के लोग, वो इटावा से जीच सकते हैं, वो बेट बंगाल के आपके किसी चोटे से गाउख कुणवे से जीच सकते हैं, लेकिन वो ओल इंडिया लेविल पर सर्वाइब होके, एजे लीडर इमर्ज करके आए, ऐसी सम्हा होना बहुत सब्सक्राइब, लेकिन ओल इंडिया में लालू प्रिसाज जो है न, चीफ एजुकुटूटूटूब अफिसर प्रेशिडेंट वाटेवर भी नाम हम उसको है, वो नहीं आसकते है, आई? करके आपना मॉडल निकालना चाहिए और दूसरा मेरा बहुत जोड से कहना है कि वी मस्ट गो और दा एक्सपेंडीचर फिरी एलेक्शन मतलब डूरिंग दा एलेक्शन कमिटिंग और दूइंग एनी एक्सपेंडीचर सुड़ भी एक्राइब नमबर वन नमबर तू जो है वन-टू-वन कैनवासिंग सुड़ आलसो भी एक्राइब मैतली सरण गुत भटाचारी को एजे बन परसं क्यों इंफ्लेंस करना चाहते हैं और वो चुनाव के पहले कर लें आप जो भी करना है एक बार चुनाव भूसत हो गया तो वन-टू-व तो आपको जो कुछ भी कहना है बटने और वो जो है नहीं एका आपने ऐ पर grading लोग जो है यह उस सास्तार्थ को सहन नहीं कर पाएंगे राइट ना उसका जबाब दे पाएंगे ना बात कर पाएंगे ठीक है ना राइट और एदिवर को उलजलूल बात कहेंगे तो और उल्टा रेकॉर्ड पर आ जाएगी अब जो है आपने जो है एक बोटिंग एप बना दिया उस तो आप पूरे वीडियो को देख लेंगे तब आप जो है इलीजीबल होंगे और उस वीडियो में वो भी चीज रहेगी कि अधि आप अलड़ी MLAMP रहे हैं तो इन सभी की चीजें रिकॉर्ड होती हैं तो जहां जहां उसमें कोई कुछे हैं कोई भूमका रही है तो वो एक्स्टक्ट भी उसमें समलित कर दे जाएंगे तो उस पर एक लगा रहेगा कि दूरिंग होल पैसन यह नॉट आप्ट एनी कुस्टन यह नॉट दन एनी तो उसका पर्फॉर्मेंस भी आ जाएगा आप अब आप इस विल मेक यू ए इन्फॉर्मड बोटर तो वह आपको नहीं कुछ नहीं करना जीरो पैसा कुछ नहीं कोई ना चीज छपना है ना आपको जो है कि निसान मिल गया उनिसान आपका देखते ही रहे गा आपको ज़्यादा कुछ शकर करना ही नहीं ठीक है ना जगेगा तो उसका फोटो भी दिखाधेंगे ह मुश चुल जो प Nowadays नाभ इसके बाद जो है तो आपका जो है यह एकनम एक बढ़िया सी वेवस्ता होगी और चुकि आपको एकस्पेंडीचर करने का इसको भी छोड़ा नहीं चोड़ा आपको और मिल्की उसको उल्टा कह दिया कि आप अब एकस्पेंडीचर करेंगे और वो रिकॉर्ड पर आ गया तो आपको जो आपको जो आपको जाएगा तो अच्छे लोग आप आएगे आज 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 यह दिश्चाचारी खड़ा होना चाथे तो उनके पास जोना चनाव लगने के लिए 10 करोड रुपए है नहीं अच्छा इसके बाद हमें वो सुधार भी करना चाहिए जैसे पहला सुधार हम अभी बार-बार ऑन्रेवल प्राइमिनिस्टर से कह रहे हैं नंबर वन एक तो यह हम उनसे कह रहे हैं कि कानून का निर्माता अपरादी नहीं होता है तो सामने वाला कहता है कि साब यह तो न को ले देते हैं कि जाब आपकी F.I.R. है उसकी बेवेचना पूरी होने के बाद एक चालान न्यालय में पेस कर दिया है और न्यालय ने प्रामाफेशी साक्षों को देखते हुए तो आप इनिलिजिबल हो जाएगे दूसरा अपन एभी देते हैं कि आपके ख़लाब कोई सब्सक्राइब हुआ है जो पॉब्लिक डिमोंस्ट्रेशन के समय हुआ है तो उसमें मर्डर रेप एट्सेटर यदि उसका हिस्सा नहीं है तो उस अपराद को आपकी डिस्वालिफिकेशन नहीं मानेंगे तो अब जो अनलोबा कहें करें नहीं जब तक तब फाइनल अपी सब्सक्राइब हुआ है अपने उसको यह सैफ़ी बाल भी दे दिया है और एदी मालो मनी प्रधान मंत्र जी को लगता नहीं नहीं तो बहुत अच्छे हैं इनकी बना तो काम नहीं चलता है तो यह सब अच्छे लोग के फोटो ले और वह भाजा-पा कारेले में लगा ले इनको रोज नो फूलमाला लगा रोज उनको जो नार्थी उतारें उनकी प्सा और उसटेचर अच्छ और उतने इस्टेंट पार्टी का डेक्स बना दे जिला का डेक्स बना दे सबी लोग खब जाएंगे लेकिन वो अपरादी है और यह दो अपने जो सेफ्टी वॉल दि है दूसरा हमने मांग रखी है कि बहुत सारे लोग जो है तहत खरे खरे किये जाते हैं तो या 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 बच्ताचारी जी को लग रहा है कि हम भी चणाव में अपनी किस्प में तर्जबाते हैं तो बैट वे आपको लगता है कि भाई मैं तो जीतने की सिती में हूँ नहीं तो जो सबसे बेस्ट आपको लग रहा है या उसे खड़ा कर दीजिए और नहीं तो जो अलड़ी खड़े हुए सब्सक्राइब कर दीजिए मैं थोड़ा से रोक रहा हूं इसके बाद आप आगे बढ़ाईएगा एक बात हो गई है कि जिसकी जमानत जब्त होगी इसका मतलब है कि उसने बिना पूरी तपस्या किये वो जो है चुनाव प्रक्रिया में समलित होगा तो बिना तपस्या की के लिए इनिलीजिबल कर दिया जाएगा कि आप दस साल पहले पुब्लिक की सेवा करो और जब आपके दिमाख में इतना आप भरोसा पैदा कर लो कि मेरी जमानत नहीं होगी तभी खड़े हो आपने दूसरी बार भी किया तो जो है फिर जो है और दस की जगह 15 साल की तपस तो मैं कोई बैति को खड़े ही किया ऐसी पॉलिटिकल पार्टी ओं को सपकाल देनोटिफाई करना चाहिए आप पॉलिटिकल पार्टी बना रहे पार्टी नहीं जीतता है तो तो आप जो है पंद्रा साल के लिए या दस साल के लिए आपको दिनोटिफाइग कर दिया है ठीक है ना अच्छा अब आप एक है तेंग नहीं नहीं साहब हम भी तुम तैयारी कर रहे हैं भी आ नॉट रेड़ी तो आप डिक्लेर करिए कि आई डिक्लेर माई पार्टी दॉर्मेंट फॉर यह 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 दूर्मेंट फोर टू यह राइट क्योंकि इस द्वरान में तपस्या करूंगा कोई आदमी ख़डा नहीं करें लिए तो भी आप जो है ना आपने ख़डा नहीं किया और यह भी डिक्लेर निया क्या किया कि हमने साब जो है ना दो साल के लिए अपनी पार्टी है तपस्या करने के लिए तो भी आप जो है ना डी नोटीफाय हो जाए तो पहले बात तो यह है कि गोटा को कैंडिडेट बनाये जाए तो जब लोगों को यह लगेगा कि सभी दुस्थ हैं तो कम वह आपका नोटा जीत रहा है इसके बावजूद भी वह उनका कुस नहीं बिगड़ रहा है वह सबसे कम वोड़ पाने वाला भी जीत जाएगा तो कोई फाइदा नहीं है तो नोटा को एक कैडिडेट माना जाए और कैदी कैदी नोटा जीते तो 15 साल तक इतने भी लोग उसमें पार्टिसिपेट किये थे वह बिल बी इनिलीजिबल उन्हें 15 साल क की तपस्या करें अपने आपको इस्तापित करें तब जो है वो पुना चुनाव लड़ पाएंगे जब तक अपन इन सब रिफॉर्म की बात नहीं करेंगे तो यह पालिटिकल पार्टीज यह काले अंग्रेज बहुत सारे आंकड़े लगाते हुए ना केबल जो हैना क्रिम आपने जो बहुत अच्छी बात बताई